गुद्मॉर्णिंग फिर्ण्स में राजकुमार सिंग आपसे लोगा अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज की विडियो में हमें उपढ़ेंगे क्लास 10 के supplementary reader का पहला चेप्टर जिसका टाइटल है the inventor who kept his promise इस विडियो में आप लोग पढ़ेंगे इस leçon के पार्ट 3 के बारे में इसका पार्ट 1 और पार 2 का वीडियो में बना दिया हूँ जिसका लिंक आपको description box में मिल जागा तो वहां से जा करके आप उसे पर सकते हैं तो चलिए इसको start करते हैं यहां से लिखा हुआ है the next six years अगले च्छा बर्सों तक addition made a series of inventions addition ने बहुत सारे inventions बहुत सारे अविशकार किये one invention followed another quickly and addition and more fame and money एक आविशकार के बाद में दूसरा आविशकार मतलब वह एक के बाद दूसरा आविशकार तेजी से किया and addition and more fame and money और addition बहुत अधी प्रसिद्धी fame का मतलब हो जागा प्रसिद्धी and money का मतलब हो जागा धन बहुँ ज़रा प्रसिद्य और धन कमाया In 1877 1877 में He was working on a machine वह एक machine पर काम कर रहा था That could reproduce the human voice जो human voice मानो अवाज को दुबारा reproduce, दुबारा सुना सकती थी The next year, अगले बस He actually made one वह वास्तो में ऐसी machine बना दी It was then called the Talking Machine और तब हम इसे Talking Machine मतलब बातचित करने वाली machine के नाम से जानते थे We call it the Gramophone now और अब हम इसे Gramophone के नाम से जानते है The same year उसी वर्स He was invited to the White House in Washington उसे Washington में White House में आमंत्रित किया गया, बुलाया गया That is the name of the house White House करा कि उस घर का नाम है Where the President of the United States of America lives जहां पे United States of America के राष्टपती रहते हैं Edison went there to show his new machine to the President Edison वहां पे अपनी नई मशीन को वहां के President राष्टपती को show मतलब दिखाने के लिए गया This made him famous all over America और उसने Edison को पूरे अमेरिका में famous कर दिया Now he was successful and prosperous और अब वहां सफल तथा Prosperous मतलब हो जागा सम्रिद साले तो अब वहां सफल तथा सम्रिद साले व्यक्ती थे He owed all this to his mother's help and encouragement and to his own hardware मतलब उन्होंने ये सब जो कारे किये वो अपनी मा की सहायता से किये उनके encouragement मतलब प्रोसाहन के सहायता से किये और खुद अपनी मेहनत की सहायता से किये इन मार्च 1878 आउस 1878 के मार्च के महिने में He began to work on an electric lamp वह बिजली के बल्ब पर काम करना सुरू कर दिये People used candles and oil lamps in those days People used candles and oil lamps in those days उन दिनों लोग मंबत्तियों तथा oil lamp का मतलब हो जाएगा तेल के दीपकों का परियोग करते थे They did not have electric lights और उनके पास बिजली की रोस्नी नहीं थी Edison promised to give them electric light to in two years Edison ने उन सबसे वादा किया कि वह उनको दो बरसों के भीतर भीतर बिजली का प्रकास देंगे When he said this जब उसने ऐसा कहा था All the scientists laughed at him तो सभी बैग्यानिकों ने उनकी हसी उड़ाई They said उन लोगों ने कहा That it was impossible यह असंभा है But Edison was not worried at all लेकिन Edison बिलकुल भी At all का मतलब हो जागा बिलकुल बिलकुल भी चिंतित नहीं हुए He worked harder and harder उन्होंने बहुत कठिंग परिश्रम किया He performed a thousand experiments But all of them felt उन्होंने लगभग हजारों परियोग किये लेकिन सभी के सभी असफ़द हो गए But he did not give up hope लेकिन उन्होंने अपनी उमीद नहीं छोड़ी I must keep my promise to the people He said to himself And work harder still उन्होंने सभी से कहा कि मुझे लोगों को दिया गया वादा पूरा करना चाहिए और वह पहले की तरह कठिंग परिश्रम करते रहे He was racing against time और वह समय के बिरूत काम कर रहे थे At last, Ant में he succeeded in making an electric bulb After nearly 1200 experiments और Ant में वह पिजली का बल बनाने में सफल हो गए Nearly मतलब लगभग 1200 experiments मतलब लगभग 1200 परियोग करने के बाद में वह पिजली का बल बनाने में सफल हो गए On New Year's Day, 1880 he and his workers put a electric light at his laboratory नए बर्स के दिन 1880 में वह तथा उसके जो उनके साथ जो कार करने वाले थे उन सब ने लगभग परियोग साला में बिजली का बल ब जला दिया People from all over America came to see that grand site और पूरे अमेरिका से लोग उस संदार दिर से को देखने आये Edison had kept his promise to the people Edison ने लोगों को दिया हुआ वादा निभा दिया On 4 September 1882 और 4 September 1882 को for the first time पहली बार निव्यार्ग sown in the brightness of electric light पूरा निव्यार्ग जो था वो बिजली के बल्ब की रोसनी में चमक उठा Edison served his country during the first world war Edison ने पर्थम बीश्व यूद्धी के समय भी अपने देश की सेवा की He made 40 war time invention and was awarded a medal for his service उन्होंने यूद्धी के समय 40 war मतलब की 40 आविसकार किये और उन सब के लिए उन्हें एक medal एक पदक भी दिया गया In 1929, the Silver Jubilee of the invention of electric bulb was celebrated in a grand manner 1929 में the Silver Jubilee मतलब रजत जयनती मनाई गई After invention of electric bulb मतलब बिजली के बल्ब के अविसकार की जो रजत जयनती थी वो 1929 में मनाई गई इने grand manner मतलब एक संदार तरीके से The President of United States of America United States of America के राष्टपती Received him and honored ही मतलब उनका सम्मान किये At a big function एक बहुत बड़े समारोह में Edison got up at the function to thank the President But suddenly fell ill Edison got up Edison उठा at the function उस समारोह में To thank मतलब धन्यवाद करने के लिए The President राष्टपती का But suddenly fell ill लेकिन अचानक से वो एकदम बिमार पड़ गए His illness became worse और उनकी जो बिमारी थी वो पहले ज्यादा बढ़ गई And he died on Sunday morning of 18 October 1931 और 18 October 1931 के रभिवार के सुब उनकी मिर्टवी हो गई Thus indeed the great and eventful life of a man Who enriched human life and happiness इस प्रकार से उस महान ब्यक्ती के जीवन का अंत हो गया Who reached जिन्होंने बना दिया था सम्रिट कर दिया था Human life, मनुसे के जीवन को and happiness और उनकी खुशियों को जिन्होंने मनुसे के जीवन दथा उनकी खुशियों को बढ़ा दिया था He said once उन्होंने एक बार कहा था I shall never invent anything which will destroy life मैं ऐसे अविश्कार कभी नहीं करूँगा जो जीवन का बिनास करेगी I want to make people happy और मैं लोग उनको प्रसंद करना चाहता हूँ He also said उन्होंने ये भी कहा The world has been in darkness too long ये स्यों हमारा संसार वह बहुत समय से अंधेरे में है I would like to give to the world more laughter and more light मैं चाहता हूँ इस संसार को बहुत ज़्यादा hansi Water बत बतलब हसी देना And more light मतलब बहुत ज़्यादा प्रकास देना मतलब मैं इस संसार को बहुत अधिक हसी तथा बहुत अधिक प्रकास देना चाहता हूँ He kept his word और उन्होंने अपना word मतलब बच्चन निभाया His gramophone has brought us more laughter उनके gramophone ने हमें बहुत ज्यादा हसी परदान की है and his electric lamp और उनके बिजली के bulb ने has given us more light हमें अत्यधिक प्रकास दिया है Today our country and the world needs more man-like Edison आज हमारे देश को तथा विशो को Edison जैसे महान व्यक्तियों की आओ सकता है Every boy and girl should follow his great example और परतेग लड़के तथा लड़की को उनके महान उदाहरन का अनुसरार करना चाहिए